Hello and welcome to you all. तो जैसा कि हमने लास्ट लेक्चर में solar energy पढ़ना हमने स्टार्ट किया था और मैंने बताया था कि ये हम कई पार्ट्स में पढ़ेंगे। पहले पार्ट में हमने सोलर कलेक्टर्स को पढ़ा, समझा, उसका बेसिक प्रिंसिपल समझा। आज के इस लेक्चर में हम solar energy का दूसरा जो टॉपिक है वो स्टडी करेंगे। दूसरे टॉपिक में हमें photo voltaic modules को स्टडी करना है। ये क्या होते हैं, किस तरीके से सोलर कलेक्टर से डिफर करते हैं, क्या बेसिक प्रिंसिपल्स होता है, वो आज के इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे। Photo voltaic modules क्या होते हैं? देखिए, solar energy कुछ भी हो, ठीक है, solar energy, इससे हम क्या समझते हैं, सन की एनर्जी को हमें हार्नेस करना है, ठीक है, सन की एनर्जी को हमें हार्नेस करना है। पिछले लेक्चर में हमने देखा था सोलर कलेक्टर्स होते हैं, वो क्या करते हैं, किस तरीके से हार्नेस करते हैं, एक्टिव सोलर हीटिंग में, ठीक है, एक्टिव सोलर हीटिंग में, हीटिंग पर्पस के लिए हम सोलर कलेक्टर्स का यूज़ कर रहे थे, जो कि solar energy को हार्नेस कर रहे थे। आज के इस लेक्चर में हमें पढ़ना है photo voltaic modules, ठीक है, photo voltaic modules के बारे में, photo voltaic cells के बारे में। ये क्या करते हैं, ये फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का यूज़ करते हैं, ठीक है। अब ये फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या होता है, अगर आपने इलेवन ट्वेल्थ या फिर टेंथ में भी फिजिक्स पढ़ी होगी तो फोटो इलेक्ट्रिक कॉन्सेप्ट आप आया होगा, आपने पढ़ा होगा। क्या होता है, जब भी कोई मटेरियल होता है उसमें इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है, इसके ऊपर जब सन की एनर्जी पड़ती है, सन की एनर्जी, और सन की एनर्जी हमें पता है एक पॉकेट्स के फॉर्म में होती है, इन पॉकेट्स को हम फोटॉन्स कहते हैं, ठीक है, फोटॉन्स, सन की एनर्जी फोटॉन्स के रूप में आती है। किसी सरफेस पे जब पड़ती है तो वहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो क्या होते हैं, एक्साइटेड स्टेट में आ जाते हैं, ठीक है, उनकी एनर्जी बढ़ती है। हमने पढ़ा है ना एटम में आ, कई सारे शेल्स होते हैं, तो ये जो इलेक्ट्रॉन है ये एक्साइटेड स्टेट में आके अपने हायर एनर्जी शेल में चले जाते हैं, जिसकी वजह से ये इनका मूवमेंट होने लगता है, ठीक है, मूवमेंट मूव करने लगते हैं। और जब ये मूव करेंगे तो क्या होगा, इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस होगा। यही इलेक्ट्रिक करंट हम हार्नेस कर लेते हैं और उसको इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए हम यूज़ करते हैं। यही होता है हमारा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। तो ये फोटो वोल्टेक जो सेल्स होते हैं इस या मॉड्यूल्स होते हैं, इसमें हम इसी इफेक्ट को यूज़ करके हम एनर्जी को हार्नेस करते हैं। अब देख लेते हैं photo voltaic modules क्या हैं। सोलर फोटोवोल्टिक्स क्या होता है, method of generating electric power by using solar cells, ठीक है।
इलेक्ट्रिक पावर को जनरेट करते हैं हम solar cells की मदद से। अब ये solar cells क्या होते हैं, तो हमने पढ़ा फोटोवोल्टिक, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में क्या होता है, हम इलेक्ट्रॉन्स को यूज़ करते हैं इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए, जब भी उन इलेक्ट्रॉन्स का एक्साइटमेंट होता है फोटॉन्स के द्वारा, ठीक है। तो solar cells भी इसी प्रिंसिपल पर बनाया जाएगा। फोटोवोल्टिक मॉड्यूल क्या करता है, solar energy को हमारी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में चेंज कर देता है। ये जो इफेक्ट है ये पहली बार किसने ऑब्जर्व किया था, ये किया था हमारे अलेक्जेंडर एडमंड बेक्वेरल ने 1839 में। फोटोवोल्टिक पावर जनरेशन किस तरीके से होती है, पावर मतलब हमें बहुत बड़े स्तर पर पावर जनरेट करनी है तो काफ़ी सारी solar cells को मिलाकर सोलर पैनल बना लिया जाता है, फिर इनको भी सोलर पैनल को सोलर एर्रे में अरेंज किया जाता है। देख लेते हैं कैसे। ये देखिए इस डायग्राम में आप सबसे पहले वाले में देख रहे होंगे एक ये स्क्वायर शेप का बना हुआ है। ये क्या है, हमारा एक सोलर सेल है। अभी हम पढ़ेंगे इसकी क्या लेयर्स होती हैं, क्या होती हैं। सिर्फ एक सोलर सेल है, आप ये समझ लीजिए। सिर्फ सिंगल सोलर सेल का अगर हम यूज़ करते हैं तो ये लगभग 0.5 वोल्ट प्रोड्यूस करता है हमारी पावर। अब हम क्या करते हैं, ये सोलर पैनल बनाने के लिए इसी सेल को हम कई सारी सेल्स को हम अरेंज कर देते हैं और आपस में कनेक्ट कर देते हैं और एक पैनल के तरीके से हम ले आते हैं, ठीक है। इसमें कई सारी क्या होती हैं, ये इंडिविजुअल solar cells होती हैं। इसको हम पूरे अरेंजमेंट को हम कहते हैं सोलर पैनल। और करीब अगर हम 30 सेल का कॉम्बिनेशन बनाते हैं किसी सोलर पैनल में तो हमें 15 वोल्ट तक की एनर्जी मिलती है। अब यही सोलर पैनल हम एक सोलर पैनल का यूज़ थोड़े बहुत कामों के लिए कर सकते हैं। अगर हमें बहुत बड़े स्तर पर इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करनी है, क्या करते हैं हम, इसी एक से आ, सोलर पैनल्स को लेते हैं, कई सारे सोलर पैनल्स को, उनका अरेंजमेंट इस तरीके से कर दिया जाता है और हमारा ये कहलाता है सोलर एरे, ठीक है, सोलर एरे। जब बहुत बड़े स्तर पर हम सोलर पैनल्स को आपस में कनेक्ट कर देते हैं। उसके बाद अब हम देख लेते हैं solar cells होते क्या हैं। solar cells क्या होते हैं, thin wafer of semiconductor which give out electrons when light energy struck on it, ठीक है। क्या होते हैं solar cells, सेमीकंडक्टर का ही एक थिन वेफर होता है। सेमीकंडक्टर मटेरियल ज़्यादातर हमारे सिलिकॉन से बने होते हैं। सिलिकॉन सिलिकॉन हमें अक्सर सैंड में देखने को मिल जाता है, ठीक है। कभी भी डेजर्ट वाले एरिया में जाओ जो सैंड होता है उसमें हमें सिलिकॉन बहुत भारी मात्रा में देखने को मिलता है। उसका भी आगे प्यूरिफिकेशन होता है चारकोल के थ्रू, उसके बाद फिर उससे सेमी कंडक्टर जो है वो प्रोड्यूस कर लिया जाता है। तो जब ऐसे सेमीकंडक्टर मटेरियल पे हम लाइट एनर्जी थ्रो करते हैं तो क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स एक्साइट हो जाते हैं और इलेक्ट्रिक फ्लो होने लगता है। इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करेंगे तो इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस होगा। इसी इलेक्ट्रिक करंट को हम एक बैटरी में स्टोर कर लेते हैं, लेकिन जानने वाली बात यह है कि ये करंट होता है हमारा डीसी की फॉर्म में। इसको एक इन्वर्टर की मदद से हम एसी करंट में बाद में कन्वर्ट कर लेते हैं। सबसे ज़्यादा जो कॉमनली यूज सोलर सेल होता है वो क्या होता है, large area P N junction made from silicon. Silicon मैंने बताया था, सिलिकॉन से बना हुआ large area P N junction हमारा सोलर सेल होता है। ठीक है, अब इसी सोलर सेल की हम वर्किंग देख लेते हैं, लेयर्स देख लेते हैं किस तरीके से अरेंजमेंट होता है। ये आपका इस डायग्राम में एक बेसिक सोलर सेल का एक डायग्राम है, कुछ इस तरीके से होता है। एक वेफर होता है, इसमें आपको एन और पी टाइप की लेयर देखने को मिलती है। अब ये एन और पी टाइप लेयर होती क्या है, इसको समझ लेते हैं। सेमीकंडक्टर में क्या होता है, एक एन लेयर होती है, ये होती है पी लेयर। एन लेयर क्या होती है, जिसमें काफ़ी सारे हमारे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, नेगेटिव चार्ज होता है। वहीं पी लेयर इसके उलट जहाँ पे इलेक्ट्रॉन होल होता है, होल मतलब पॉजिटिव चार्ज है यहाँ पे ज़्यादा। ठीक है, अब इस पी एन जंक्शन क्या होता है, ये एन लेयर है, ये पी लेयर है, इसके बीच का ये जो एरिया है ना, यहाँ पे एक जंक्शन क्रिएट हो जाता है। इस जंक्शन को हम पी एन जंक्शन कहते हैं। अब बहुत ज़्यादा डिटेल में मैं नहीं जाऊँगी क्योंकि वो फिजिक्स का पार्ट है, बट बेसिक आपको पता होना चाहिए। इस पी एन जंक्शन में क्या होता है नॉर्मल स्थिति में, यहाँ पे कोई भी चार्ज नहीं है। ठीक है, इसी का यूज़ करके हम फोटोवोल्टिक सेल में क्या होता है, जब भी यहाँ पे सन की एनर्जी पड़ती है वो एन लेयर से होती हुई हमारी पी एन जंक्शन पे पहुँचती है। यहाँ पे क्या है, न्यूट्रल एटम्स हैं। इन न्यूट्रल एटम्स को ये एनर्जी क्या करती है, ब्रेक कर देती है हमारी होल्स और इलेक्ट्रॉन्स में। होल्स जो है वो हमारे नीचे की तरफ भागते हैं, इलेक्ट्रॉन्स ऊपर की तरफ भागते हैं। एक तरीके से मूवमेंट क्रिएट हो जाता है हमारा इलेक्ट्रॉन्स का, और इसी से हमारी करंट प्रोड्यूस हो जाती है। ये इसका बेसिक कॉन्सेप्ट था। अब देख लेते हैं यहाँ लेयर्स कौन-कौन सी हैं। एन और पी टाइप की लेयर होगी, बीच में पी एन जंक्शन होगा। Large area P N junction क्या होता है, लार्ज एरिया होता है बहुत, बीच का जो एरिया होता है, जितना बड़ा एरिया होगा उतने ही ज़्यादा न्यूट्रल एटम होंगे, उतनी ही ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स टूट के बनेंगे और उतनी ही ज़्यादा हमारी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी। तो ऐसे लेयरिंग कैसे होती है, सबसे ऊपर हमारा एंटी ग्लास होता है। पहले तो कोई भी अगर सोलर पैनल देखेंगे ऊपर ग्लास की एक लेयर होती है सिर्फ और सिर्फ डस्ट से प्रिवेंट करने के लिए। उसके बाद हमें एक एंटी रिफ्लेक्टिव कोटिंग देखने को मिलती है। ठीक है, ये, ये यहाँ पर ऊपर की तरफ एंटी रिफ्लेक्टिव कोटिंग देखने को मिलती है। ये क्या होती है, देखिए, ये जो एन सेमीकंडक्टर लेयर होती है बहुत शाइनी होती है, ग्लास भी शाइनी है। पहले ही जो सनलाइट हमारी पड़ रही है किसी भी सोलर पैनल पर, ग्लास पहले ही उस एनर्जी का काफ़ी परसेंट हिस्सा रिफ्लेक्ट बैक कर देता है। साथ ही साथ ये सेमीकंडक्टर की लेयर भी बहुत शाइनी है, तो अगर इस लेयर पर डायरेक्टली सनलाइट पड़ेगी तो हमारा ज़्यादातर हिस्सा रिफ्लेक्ट बैक होके वापस चला जाएगा और बहुत ही कम एफिशिएंसी पे हमारी इलेक्ट्रिक पावर यहाँ पे प्रोड्यूस होगी। तो इसी रिफ्लेक्शन को प्रिवेंट करने के लिए हम यहाँ पर एंटी रिफ्लेक्टिव कोटिंग यहाँ पर लगा देते हैं, जिससे क्या होता है, सन की एनर्जी का ज़्यादातर हिस्सा हम यूज़ कर पाते हैं। और ये एंटी रिफ्लेक्टिव कोटिंग जो है वो ट्रांसपेरेंट बनाई जाती है, क्योंकि अगर ट्रांसपेरेंट नहीं बनाएंगे तो सारी क्या होगा, एब्जॉर्ब होके एनर्जी यही हीट होती रहेगी, नीचे तक पहुंच ही नहीं पाएगी, इसीलिए इसको हम ट्रांसपेरेंट बनाते हैं। उसके बाद हमारे N type layer, P N junction और पी टाइप लेयर होता है। फिर ये हमारा पीछे का हिस्सा होता है, ये आगे का, आगे के हिस्से पे ही हम एंटी रिफ्लेक्टिव कोटिंग लगाते हैं। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं सेमीकंडक्टर की लेयर होती है जिसमें पी टाइप, एन टाइप होते हैं। ये क्या करते हैं, सन की एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देते हैं through a process called photovoltaic effect. उसके बाद लेयर ऑफ कंडक्टिंग मटेरियल होता है on either side of semiconductor collects electricity produced. अच्छा हाँ, दोनों टाइप मतलब दोनों लेयर के बीच एजेस पे हमारे कंडक्टिंग मटेरियल होते हैं। कंडक्टिंग मटेरियल होगा कोई तभी तो हम इलेक्ट्रिसिटी जो प्रोड्यूस हो रही है उसको स्टोर कर पाएंगे, कलेक्ट कर पाएंगे। क्या करते हैं हम यहाँ पे वायर्स अटैच कर देते हैं और यहाँ पे अगर आपको डायरेक्टली कुछ हीट करवाना है, मान लिया ये बल्ब है, बल्ब को आपको डायरेक्टली ग्लो करवाना है तो डायरेक्ट बल्ब हमने अटैच कर दिया, वरना इसको हम किसी आ, कहीं पे स्टोर करके रख लेते हैं बैटरी वगैरह लगाकर। उसके बाद लेयर ऑफ एआरसी होती है, सिर्फ इल्यूमिनेटेड साइड पे, वो साइड इल्यूमिनेट है जो सन की डायरेक्ट उसमें आ रहा है, जहाँ पे सन की एनर्जी पड़ रही है, उस वाली साइड पर हम एआरसी की कोटिंग कर देते हैं। अब देखिए ये बेसिक इसका वही है, वर्किंग है इसकी। लाइट ऑफ सूटेबल वेवलेंथ, ठीक है, एक सूटेबल वेवलेंथ हमारी सन से पहुंचती है, वो एनर्जी जो फोटॉन में होती है वो ट्रांसफ़र हो जाती है इलेक्ट्रॉन में, जो कि सेमीकंडक्टर मटेरियल में है। इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं फिर हायर एनर्जी स्टेट पर जंप कर जाते हैं, यानी कि एक्साइटेड स्टेट में पहुंच जाते हैं और फ्री हो जाते हैं मटेरियल पे मूव करने के लिए। और जब वो मूव करने लगते हैं तो हमारी इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस हो जाती है। अब इसके फोटोवोल्टिक सेल के भी कई टाइप होते हैं, जैसे कि फर्स्ट जनरेशन में हम देखें मोनो क्रिस्टल solar cells आते थे, मल्टी क्रिस्टल solar cells आते थे। क्या होते हैं मोनो और मल्टी क्रिस्टल?
बेसिकली जब हम एक ही टाइप के क्रिस्टल्स यूज़ करते हैं सोलर सेल में, वो मोनोक्रिस्टल होता है। और जब हम कई सारे टाइप के क्रिस्टल्स को मिक्स करके मेल्ट करते हैं पहले ऐसे सेमीकंडक्टर्स को, उसके बाद उसके मिक्सचर को बनाते हैं, तो कई सारे क्रिस्टल्स होते हैं उसमें टाइप के क्रिस्टल, तो उसको मल्टी क्रिस्टल solar cells कहा जाता है। सेकेंड जनरेशन में हमारे ये सारे आ जाते हैं, amorphous silicon thin film solar cells, cadmium telluride solar cells, copper indium gallium and copper indium gallium selenide solar cells. नाम याद रखने हैं आपको, कौन से फर्स्ट जनरेशन है, कौन से सेकंड, कौन से थर्ड। थर्ड जनरेशन में हमारे nano crystal based solar cells आ जाते हैं, पॉलीमर बेस्ड solar cells आ जाते हैं, डाई सेंसिटाइज solar cells आ जाते हैं और कंसनट्रेटेड solar cells आ जाते हैं। इनको हम टाइप्स को हम बहुत डिटेल में स्टडी नहीं करेंगे क्योंकि हमारा फोकस एरिया वही है जो हमारे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन फिर भी अगर मुझे टाइम मिला तो मैं इनके ऊपर भी लेक्चर बनाऊंगी। उसके बाद हम यहाँ पर कुछ चीज़ें देख लेते हैं जो इंपॉर्टेंट हैं। एफिशिएंसीज देख लेते हैं, जो हमने अभी टाइप्स पढ़े उनकी एफिशिएंसी सबसे ज़्यादा किसकी होती है? कॉपर इंडियम गैलियम, क्या था यहाँ पे, कॉपर इंडियम गैलियम सेलेनाइड की सबसे ज़्यादा एफिशिएंसी, जो कि किस में आते हैं हमारे सेकेंड जनरेशन में। उसके बाद हमारे मोनोक्रिस्टलाइन के आ जाते हैं थर्टीन टू फिफ्टीन परसेंट, फिर पॉलीक्रिस्टलाइन की टेन टू थर्टीन परसेंट, और सबसे कम होती है हमारी thin film amorphous solar cell में, जिसकी होती है फाइव टू सेवन परसेंट। तो ये हमें आ, याद रखना है, थोड़ा आइडिया होना चाहिए दिमाग में कि थिन फिल्म अमॉर्फस की सबसे कम होती है five to seven, copper indium gallium selenide की मैक्सिमम होती है अराउंड ट्वेंटी परसेंट। तो हमें ये इससे पता लग रहा है कि हम जो solar energy हार्नेस कर सकते हैं मैक्सिमम हम ट्वेंटी परसेंट तक कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद सोलर सेमीकंडक्टर मटेरियल की एफिशिएंसीज को अगर हम अरेंज करें, मटेरियल जो यूज़ हो रहे हैं, ये टाइप्स थे, टाइप्स की एफिशिएंसी थी। अब जो हम मटेरियल यूज़ कर रहे हैं उसके अंदर उसकी एफिशिएंसी है सबसे ज़्यादा कैडमियम टेल्यूराइड की, फिर गैलियम आर्सेनाइड की, फिर सिलिकॉन की, फिर जर्मेनियम की। तो इस ऑर्डर में हमें ये याद रखना है। तो आज के इस लेक्चर में हमने फोटोवोल्टिक सेल्स को, मॉड्यूल्स को बहुत डिटेल में स्टडी किया है। आई होप आपको समझ में आया होगा, लेक्चर पसंद आया होगा। प्लीज़ लाइक कर दीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं आगे के वीडियोस बनाने के लिए भी मोटिवेटेड रह सकूं। साथ ही मैं आपके लिए थर्ड पार्ट में हम सोलर पॉइंट्स और न्यूमेरिकल्स करेंगे, तो मेरे साथ बने रहिए।